Hello guys, welcome back again. तो आज हम लोग हिंदी के एक अलग चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, जिस चैप्टर का नाम है chhappay, रिटर्न बाय Nabhadas, है ना। आइए सबका welcome है। फटाफट तेजी से आप सभी लोग लिंक को शेयर कर दें अपने दोस्तों के बीच और अपने, है ना, साथियों के बीच। और आइए तेजी से, तो आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो chhappay है। chhappay हमारा हिंदी का चौथा लेसन है पोइट्री में, यानी पद खंड में। तो Nabhadas इसके रचयिता हैं और उन्हीं के बारे में हम लोग को पढ़ना है। चलिए, गुड, ओके, वेरी गुड। तो चलिए, ये एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक है, है ना, इसलिए आप लोग इस पर काफी अच्छा ढंग से कंसंट्रेशन दें। देखो भाई, chhappay कहने का मतलब ये होता है छह लाइनों की पंक्तियों को कहा जाता है chhappay। जैसे इंग्लिश में चौदह लाइन के लिखे हुए पोयम को हम लोग सनेट कहते हैं, ठीक उसी तरह से हिंदी में छह लाइन के लिखे हुए, है ना, जो कविता होती है उसे chhappay कहा जाता है। और इतना ही नहीं, आपको ये भी दिमाग में रखना है कि chhappay जो है हमारा और कैसे कैसे ध्यान में रखा जाता है। चार लाइनों में जो पढ़ा जाता है उसको हम लोग चौपाई कहते हैं। इस तरह से बातों को समझिएगा। चलिए, गुड गुड। चलिए तेईस से अब ध्यान देना है chhappay की ओर। पहले Nabhadas के हम लोग जीवनी को जान लेते हैं, ये किए क्या है। कहीं कहीं थोड़ा थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, पीडीएफ चेंज करने में हो गया है, उसमें हमारी कोई गलती नहीं है। पीडीएफ चेंज करने में जहां तहां मिसप्रिंट हुआ है, मैं बता दूंगा क्या क्या छूटा हुआ है। चलिए गुड। पहले हम लोग कवि परिचय को देख लेते हैं भाई।
आइए देखते हैं। इनका जन्म हुआ है 1570 में और 1600 में इनकी मृत्यु जो अनुमानित, प्रमाणित नहीं है, अनुमानित बात है। 1600 में कहा गया है, लेकिन 1620 में ही मर सकते हैं, 25, 35 कभी मर सकते हैं। ये केवल अनुमानित बात है कि इतना तक कोई जानता नहीं, प्रमाणित नहीं है। स्थान इनका हुआ था अनुमानित माने प्रिडिक्ट, अनुमान लगा रहा है, मान के चल रहा है लोग। जन्म स्थान इनका था दक्षिण भारत में हुआ था। माता और पिता वहीं के थे, दक्षिण भारतीय थे। पिता जो थे वह शैशव उम्र में ही, यानी ये जब बाल अवस्था में थे उसी टाइम यह जो थे डेथ कर गए थे, इनके पिता की मृत्यु हो गए थे। और अकाल के कारण माता के साथ जयपुर में ये चले आए थे। बाद में माता से बिछो हो गया था इनको। इनके दीक्षा गुरु स्वामी अग्रदास, यानी उनको अग्र अली भी हम लोग बोलते हैं, है ना। चलिए, अस्थाई निवासी वृंदावन में है और शिक्षा इनका गुरु के देखरेख में स्वाध्याय हुआ, सत्संग द्वारा ज्ञान अर्जन हुआ, है ना। आज पहले के जमाने में लोग सत्य का संग करके ज्ञान अर्जन करते थे, आज लोग किसी न किसी कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, है ना, ऑडिटोरियम में बहुत से अलग अलग प्रकार के मोटिवेटर के लिए देने के लिए उनका, है ना, सुनने के लिए उनका कंसर्न में जाते हैं, तो वो वो आपके आज के संत हो गए। अस्थाई निवासी वृंदावन के थे, वृंदावन में करीब पंद्रह साल तक के रहे थे। कृतियां भक्तिमाल लिखे थे, इसमें तीन सौ सोलह छप्पे था, तीन सौ सोलह गो छप्पे था, सोच लो, यानी तीन सौ सोलह गो ऐसी कविताएं जो छह छह लाइन की थी। और दो सौ भक्तों का चरित्र था, दो सौ उसमें भक्त था जो अलग अलग भगवान को मानते थे, पूजते थे, उनके बारे में था। अष्टयाम करके दो दो बुक्स लिखे, एक बुक आपका कहानी के रूप में ब्रजभाषा में और दूसरा है रामचरितमानस के दोहा के चौपाई के रूप में। गोस्वामी तुलसीदास के समकालीन उन्हीं के पैरेलल लाइफ में ये भी चल रहे थे, है ना। चलिए गुड, देखा जाए वैष्णव संप्रदाय में ये दीक्षित हुए। देखिए जो जो इंसान शंकर को मानता है उसको शैव संप्रदाय कहते हैं, जो नारायण यानी विष्णु को मान के चलता है उसको वैष्णव संप्रदाय कहते हैं, है ना। अब इस लेसन को पढ़ने के लिए कुछ इससे रिलेटेड हम लोगों को जानकारी मिलना चाहिए। इस लेसन को अगर पढ़ना है तो पहले इससे रिलेटेड कुछ हम लोगों को भावार्थ पता होना चाहिए, यानी कि शब्द का ज्ञान होना चाहिए। तो आइए शब्द का ज्ञान हम लोग करते हैं, है ना।
चलिए देखा जाए, आरूढ़ यानी सवार, याद रखिएगा, आरूढ़ यानी सवार, दशाहे यानी दशा में होकर, दशाहे यानी दशा में होकर, षष्ठ दर्शनी, षष्ठ दर्शनी, याद रखिएगा आप लोग, सभी लोग ये बात को दिमाग में एकदम डाल लीजिए, षष्ठ दर्शनी, ठीक है। चलिए, षष्ठ दर्शन तो भारत के छह गो दर्शन है। चौज यानी चमत्कार, है ना। चलिए, चौज यानी चमत्कार, भनी यानी वर्णन करना, दिवी यानी दिव्य, है ना, दिवी का मतलब होता है दिव्य, और भाषी का मतलब होता है आभास होना प्रत्यक्ष रूप से, रसना का मतलब होता है जीवा, प्रकाशी यानी प्रकाशित किया, कोई बात का प्रकाशन हुआ, ताशुकी यानी उसकी, ताशुकी यानी उसकी, याद रखिएगा, ताशुकी यानी उसकी, श्रवणी, श्रवणी का मतलब होता है कानों में, श्रवण यानी का सुनना, सुनो कहाँ से, कान से ही ना। सिर चालन, सिर डोलाना, सिर चालन, सिर डोलाना। चलिए, तो चलिए ये हम लोग का कंप्लीट हो गया, है ना। एक तरह से हम लोग पोर्शन को जान गए कि हाँ एक तरह से है। अब हम लोग सबसे पहले देखते हैं इसमें दो प्रकार के छप्पे पढ़ने हैं। एक छप्पे जो है हमारे वह आ, कबीर साहब का पढ़ना है, और दूसरा छप्पे हम लोगों को, है ना, आ, कृष्ण भक्त सूरदास का पढ़ना है। इन दोनों के चरित्र का वर्णन, इन दोनों में केवल और केवल चरित्र का वर्णन किया गया कि ये थे कौन से स्वभाव के। इन दोनों पद में, यानी आपके जो कबीर दास हैं और सूरदास हैं, है ना, इन दोनों में आपको केवल और केवल यह दिखाया गया है कि इनका चरित्र कैसा था, ये किस प्रकार के थे, इनकी कविताओं का प्रमुख बोल क्या हुआ करता था। तो वही बोल को आज बताने का प्रयास करेंगे हम लोग। चलिए अच्छे तरीके से, है ना। चलिए देखिए, पढ़ने पर ज़्यादा ध्यान रखिए तो ज़्यादा अच्छा है। कमेंट करने से क्या होता है ना, जो विद्यार्थी पढ़ाई के मूड से जुड़ते हैं उनका भी सेंस आपके कमेंट को देखने में चला जाता है। इसलिए कमेंटधारी, है ना, गदाधारी भीम, थोड़ा शांत, कमेंट को बाद में कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखा जाए, चलिए समझते हुए देखते हुए चलते हैं। आइए सबसे पहले इसको पढ़ना सीखें, है ना। एक बार पूरे हम लोग पोएट्री को पढ़ते हैं, फिर उसके बाद एक एक करके अर्थ का एनालिसिस करेंगे। रेडी है? चलिए तैयार हो जाइए, ठीक है ना।
देखिए जो रेड रंग से उसी को हम लोग को देखना है। कबीर दास का भक्ति विमुख जे धर्म सो, भक्ति विमुख जे धर्म सो, सब अधर्म करी गाए, योगी यज्ञ व्रत दान भजन बिन तुच्छ दिखाए। भक्ति विमुख जे धर्म सो, हमारे साथ साथ आप लोग भी दोहराइए तो बहुत सोने पे सुहागा होगा। भक्ति विमुख जे धर्म सो, सब अधर्म करी गाए, योगी यज्ञ व्रत दान भजन बिन तुच्छ दिखाए। ठीक है, ये पहला पॉइंट हुआ हमारा। छप्पे है, छप्पे यानी कि दो हमारे हो चुके हैं। है तो एक ही लाइन का ऐसा छप्पे है, लेकिन इसको तोड़ के दो लाइन का लिख किया गया है। चलिए, हिंदू तुरक प्रमाण रैमनी सबदी साखी, हिंदू तुरक प्रमाण रैमनी सबदी साखी, पक्षपात नहीं बचन सब ही के हित की भाषी। हिंदू तुरक प्रमाण रैमनी सबदी साखी, पक्षपात नहीं बचन सब ही के हित की भाषी, है ना। इस तरह से ध्यान देते हुए चलना है, ठीक है। देखिए, आरूढ़ दशा है जगत पे, आरूढ़ दशा है जगत पे, मुख देखी नाही भनी। आरूढ़ दशा है जगत पे, मुख देखी नाही भनी, कबीर कानी राखी नहीं, वर्णाश्रम षष्ठ दर्शनी, वर्णाश्रम षष्ठ दर्शनी। आरूढ़ दशा है जगत पे, मुख देखी नाही भनी, कबीर कानी राखी नहीं, वर्णाश्रम षष्ठ दर्शनी, है ना। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए गुड, अब आप लोगों को यहाँ पर समझते हुए चलना है, है ना, कि ये हम लोग अब छप्पे को पूरा कर लिए। कबीर साहब का छप्पे हम लोगों ने पढ़ लिया, समझा नहीं लेकिन उसको हम लोगों ने पढ़ लिया, तब पढ़ने का तरीका हम लोग सीख गए। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। उक्ति चौज सूरदास के बारे में, उक्ति चौज अनुप्रास वर्ण, उक्ति चौज अनुपा, अनुप्रास वर्ण, अस्थिति अति भारी, बचन प्रीति निर्वही अर्थ अद्भुत तुकधारी। उक्ति औच अनुप्रास वर्ण अस्थिति अति भारी, बचन प्रीति निर्वही अर्थ अद्भुत तुकधारी, है ना। तो एक दो बार आप लोग पढ़िएगा तब पढ़ना आ जाएगा, है ना। कोई हिंदी कोई बड़का ऐसा चीज नहीं है, अटकते हैं कुछ बच्चे, अच्छा नहीं करते हैं। प्रतिबिंबित दिव्य दृष्टि हृदय हरि लीला भाषी, प्रतिबिंबित दिव्य दृष्टि हृदय हरि लीला भाषी, जन्म कर्म गुण रूप सब ही रसना परकाशी। प्रतिबिंबित दिव्य दृष्टि हृदय हरि लीला भाषी, जन्म कर्म गुण रूप सब ही रसना परकाशी, है ना। इस तरह से ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, अब एक लास्ट पॉइंट है हमारा कि बुद्धि लिखा गया, बुद्धि होना चाहिए था, ये तासुकी है, ध्यान रखिएगा थोड़ा। विमल बुद्धि हो ताशु की, जो यह गुण श्रवणी कर धरे। विमल बुद्धि हो ताशु की, जो यह गुण श्रवणी धरे। शूर कवित सुनी कौन कवि, जो नहीं सिर चालन करे। विमल बुद्धि हो ताशु के, जो यह गुण श्रवणी धरे। सूर कवित सुन कौन कवि, जो नहीं सिर चालन करे। तो हम लोगों ने एक एक करके पूरे को पढ़ना जाना। अब एक एक करके हम लोग और आगे बढ़ेंगे। अब इसके अर्थ और इसके एक्सप्लेनेशन पर अपनी फोकस मजबूत करेंगे, है ना, जो कि आप लोग कर सकते हैं। वेरी गुड, चलिए देख, ठीक है, रेडी है? चलिए बहुत बढ़िया, तैयार हैं आप सभी लोग समझने के लिए। तो आ जाइए, मैं भी समझाने के लिए कब से तैयार हूं। देखिएगा जो लिखा गया आप लोगों के सामने, समझते जाना है और देखते जाना है बढ़िया से एकदम, है ना। पहले तो देख लीजिए भाई, कुछ दिमाग में आपके आनी चाहिए कि किसका व्याख्या हो रहा है। व्याख्या हो रहा है कि ये जो भी प्रस्तुत पंक्तियां हैं ये नाभादास लिखे। नाभादास कुछ काम नहीं किए इसमें, बस केवल और केवल दूसरे के पंक्तियों को उठा के थोड़ा अपने तरीके से हरे फिटकरी लगा के आप लोगों के सामने परोस दिए। है तो टोटल कबीरदास का, है तो टोटल सूरदास का, लेकिन उनकी विशेषताओं को इन्होंने केवल बताया है, है ना। कबीरदास का वर्णन किए हैं, सूरदास का वर्णन किए हैं। चलिए यही बात है समझाने का प्रयास किए, समझिएगा, समझना। भक्ति विमुख जे धर्म सो, तब अधर्म करी गाए, योगी यज्ञ व्रतदान भजन बिन तुच्छ दिखाए। कहते हैं, समझना एक एक लाइन को तोड़ तोड़ के बढ़िया से। भक्ति विमुख जे धर्म सो, जो इंसान भक्ति से विमुख हो गया, यानी भक्ति के रास्ते से वह डाइवर्ट हो गया, भटक गया, है ना, सब अधर्म करी गाए। वो जितना भी काम कर रहा है ना, सब अधर्म वाला काम है। उसको लग रहा है कि मैं टीका चंदन करके, उसे लग रहा है कि मैं नवाजी टोपी पहन के भले ही अपने खुदा अपने ईश्वर को याद कर रहा हूं, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा है क्योंकि मन में भक्ति नहीं है, भक्ति से विमुख हो गया। अब वो हर पॉइंट को केवल अधर्म के रास्ते से लेके जा रहा है, है ना। इसमें सारे बात आते हैं, योग यज्ञ व्रतदान भजन, चाहे आप योग कर लो, यज्ञ करा लो, हवन करा लो, आयात पढ़ लो, व्रत करो, रोजा रखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, दान करो, भजन करो, सुमिरन करो, है ना, नमाज पढ़ो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बिन तुच्छ दिखाए, ये सारा चीज आपको लगेगा कि बेकार है। अगर आप लोग भक्ति विमुख हो गए, यानी कि आपके पास प्रभु को चाहने का गुण नहीं है, यानी आप जो कर सकते, मान लीजिए अभी आप वीडियो देख रहे हो, वीडियो देखते हुए आप पता नहीं क्या क्या सोच रहे हो, अलर बलर जो भी आपके दिमाग में आ रहा है, अलबल जो भी है, है ना, this and that जो भी दिमाग में आ रहा है, नहीं आना चाहिए। अगर आ रहा है तो आप सही में ज्ञान के स्रोत के लिए नहीं बैठे हुए, है ना। उसी तरह से जब हम पूजा पाठ करते हैं, भगवान को याद करते हैं, तो भगवान से हम लोग को सीधे कनेक्शन मिलना चाहिए। ये ना कि यहाँ बैठे हुए हैं, अब पड़ोसी के बगल से, है ना, जो नाला गिरता है उससे बड़ा आपके घर में प्रॉब्लम हो रहा है, उसी के बारे में सोच रहे हैं, है ना। हम लोग यहाँ प्रार्थना कर रहे हैं और वहां रसोई घर में हम लोग जो है दूध को चढ़ा के आए हैं गैस के ऊपर, वो सोच रहे हैं। भाई भक्ति कैसे होगा? भक्ति होना चाहिए, नहीं तो सब चीज अधर्म में चला जाएगा। चाहे आप कितनों योग यज्ञ व्रत दान भजन कर लो, हर चीज बेकार हो जाएगा। तो ये बात आप लोग समझ लीजिए बहुत अच्छे ढंग से, है ना। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, प्रस्तुत पंक्तियां Nabhadas द्वारा रचित भक्तिमाल से उद्धृत है, भक्तिमाल से, है ना, जिसके माध्यम से Nabhadas ने कबीर बानी की विशेषता पर प्रकाश डाला है। कवि कहते हैं जो व्यक्ति भक्ति से विमुख हो जाता है, भक्ति के रास्ते से भटक जाता है, वह अधर्म में लिप्त व्यक्तियों की तरह कार्य करता है। कबीर ने भक्ति के अतिरिक्त अन्य सभी क्रियाएं जैसे योग, यज्ञ, व्रत, दान, भजन, सभी को तुच्छ यानी सभी को बेकार कहा है, सभी को आप लोगों को, है ना, बेकार कहा है। चलिए दूसरे नंबर पर ध्यान दीजिएगा, कहते हिंदू तुरक प्रमाण रैमनी शब्दी साखी, पक्षपात नहीं बचन सभी हित के हित, सभी के हित की भाषी, है ना। हिंदू तुरक प्रमाण रैमनी शब्दी साखी, ये बताते हैं कबीर, कबीर दास यानी कबीर साहब कहते हैं। देखिए कबीर साहब जो है उनके हिंदू में भी फॉलोवर है और मुसलमान में भी फॉलोवर है। भगवान नहीं थे ना, वो संत थे। संत का कोई भी फॉलोवर होता है, है ना। देखिए वो कहते हैं यहाँ तुरक मुसलमान को कहा जा रहा है, कहते हैं हिंदू तुरक इन सभी को मैंने प्रमाणित तौर पर कहा है। रैमनी मेरा जितना भी दोहा है, दोहा को रैमनी कह रहे हैं, जितना भी शब्दी है सबको कविता को, है ना, साखी ये साक्ष्य है, ये साक्ष्य है। हिंदू तुरक ये सब मैंने, हिंदू तुरक मेरे प्रमाणित तौर पर मैंने आज तक जितने भी ग्रंथ लिखे हैं, टोटल ग्रंथ लिखा है, वो सारे ग्रंथ इस बात का साक्ष्य है। पक्षपात नहीं बचन, मेरे बोलने में, मेरे लिखावट में कहीं फेवरिज्म नहीं है, कहीं पक्षपात नहीं है, मैंने किसी का भी पक्ष नहीं लिया है। सभी हित के, सभी के हित की भाषी, ऐसा उसमें लिखा हुआ है कि सब कोई का हित उसमें छिपा हुआ है। मैं ये नहीं कहता कि हिंदू मेरे सामने है तो मैं मुसलमानों का बुराई करता हूं और मुसलमान मेरे सामने है तो हिंदुओं का बुराई करता हूं, ना ना ना, कभी मैंने पक्षपात नहीं किया। जबकि मैंने हिंदू और मुस्लिम में मैंने दिखाया है कि कितना आडंबर है, कितना जो है इसमें पाखंड है, झूठ है, फरेब है, जालसाजी है, उससे बाहर निकलो, मैं अपने कविताओं के द्वारा, मैं अपने दोहों के द्वारा, है ना, हिंदू तुर्क यानी हिंदू मुसलमान को ये बताना चाहता हूं। और वो मुझे ये मत समझिए कि मैं पक्षपात कर रहा हूं, पक्षपात ना ही बचन, मैं अपने बचन से पक्षपात नहीं करता हूं, सभी के हित की भाषी, सबके मैं हित की बात करता हूं, ऐसा मेरा कार्य चलता है। सोच लीजिए, आप ऐसे कैसे सोच लेते हैं कि कबीर है तो कबीर पक्षपात करेगा, कबीर पक्षपात नहीं करता है, है ना, किसी को नहीं छोड़े थे, हिंदू हो मुस्लिम हो किसी को नहीं। उन्होंने कहा था, है ना, पूरे पूरे पंक्तियां तो नहीं याद है, लेकिन उन्होंने कहा था कि एक बात कि मूर्ति पूजे तो हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़। माने वो एक तरह से कटाक्ष की कि मूर्ति पूजे से हरि मिलते हैं, तो चलो मूर्ति तो पत्थर से ही बनता है, अब पत्थर का पूरा पहाड़ है, मैं पहाड़ ही पूज लेता हूँ, तो अब तो मिल जाएंगे ना। तो एक तरह से वो कटाक्ष किए हम लोगों के ऊपर, हिंदुओं के ऊपर खास करके। उसी तरह से उन्होंने मुसलमानों के ऊपर भी कटाक्ष किया, है ना। जैसे उन्होंने कहा कंकड़ जोड़ मस्जिद बनाए, कंकड़ जोड़ मस्जिद बनाए, है ना, और इतना काहे को चिल्लाए, क्या खुदा गए हैं बहराए। तो ये हम मुसलमानों पर जो है उन्होंने कटाक्ष किया। तो ये एक तरह से कहा जाए तो उन्होंने केवल और केवल उन बातों कही जो बाकी हमारे समाज में एक आडंबर के तौर पर एक केवल हो रही है क्रिया, क्यों हो रही है इसके बारे में हम नहीं जानते, ना सोचना चाहते हैं। तो उन तमाम चीजों को उन्होंने बताने का प्रयास किया है कि ये तमाम चीजें गलत है, मैं हित की बात करता हूं और यही सबके बारे में बताता हूं, क्योंकि मैं सबका हितैषी हूं, मैं पक्षपाती इंसान नहीं हूं। देखिए वो क्या बताते हैं। प्रस्तुत पंक्तियां नाभा द्वारा, नाभादास द्वारा रचित भक्तिमाल से उद्धृत है, जिसके माध्यम से नाभादास ने कबीर बानी की विशेषता पर प्रकाश डाला। नाभादास कहते हैं कि कबीर ने हमेशा हिंदू और मुसलमान को प्रमाण और सिद्धांत की बात कही है। कबीर ने कभी पक्षपात नहीं किया, उन्होंने हमेशा सबके हित की बात की है। अगला नंबर है, आरूढ़ दशा है जगत पे, मुख देखी नाही भनी, कबीर कानी राखी नहीं, वर्णाश्रम षष्ठ दर्शनी। यहाँ पर कबीर कहते हैं कि आरूढ़ दशा है जगत पे, दुनिया का जो जगत है इसका जो चलन है ऐसे ही चल रहा है, मुख देखी नाही बनी। मैंने आज तक कभी भी किसी भी वर्ण विशेष को मुख देखकर, इसको हम लोग आम भाषा में कहते हैं मुंह देख ली, मुंह देख ली काम हम लोग आज तक नहीं किए हैं, है ना। कि ना कि अगला हमारे सामने आ गया तो उसको देख के हिसाब से करें, ना ना आप तो बिल्कुल सही है, ना ना आप तो एकदम सही है। मुंह देख के मैं काम नहीं किया हूं आज तक। मैंने किसी का भी विवेचना, किसी का भी आलोचना और किसी के भी सुलोचना मैंने आज तक उसके मुख को देखकर नहीं किया है, नहीं किया है।
कबीर कानी राखी नहीं, कबीर जो है वो कान रखता नहीं, काना फूसी में विश्वास नहीं करता है, वह प्रमाणिक चीजों को देखता है। कबीर जो है वो कानी आदमी नहीं है, वह प्रमाणिक आदमी है, खुद देखता है, खुद अनुभव करता है, खुद जांचता परखता है, तब उन चीजों को टटोल के वह जो है ना चीजों को वेरीफाइड यानी कि सत्यापित करता है, तब कबीर मानता है और अपने वो ग्रंथों में लिखता है। वर्ण आश्रम षष्ठ दर्शनी, आपको मालूम है छह प्रकार के आश्रम है, आपको मालूम है छह प्रकार के आश्रम है ना, सॉरी सॉरी है ना, चार प्रकार के वर्ण है, आपको शायद याद हो वो चार प्रकार के वर्ण कौन कौन से वर्ण थे, तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। और उसी प्रकार से छह गो चार गो आश्रम भी है हमारे, जिसका नाम है ब्रह्मचर्य आश्रम, जिसका नाम है आप लोगों का आ, क्या नाम है जी, आ, एक एक और नाम है हम लोगों का गृहस्थ आश्रम, फिर है आपका सनातन आश्रम, सन्यासी आश्रम, और फिर एक है हम लोगों का जिसको कहते हैं वानप्रस्थ आश्रम। तो और उसके बाद छह गो दर्शन भी है, वो छह दर्शनों का नाम है न्याय दर्शन, है ना, और उसका नाम है भाई वैश्विक दर्शन, सांख्य दर्शन, योग्य दर्शन, है ना, मीमांसा दर्शन और वेदांत दर्शन, है ना। तो इस प्रकार से ये छह प्रकार के दर्शन हैं जो आप लोगों को ध्यान में रखने हैं। तो इसका बताते हैं कि ये तमाम चीजों का मैं फॉलो नहीं करता हूं, इसका मैं कोई महत्व नहीं देता, क्योंकि जब मैं जब तक मानूंगा नहीं, अगला कह दिया तो मैं मानता नहीं, मैं खुद उसको जाता, एक्सपीरियंस करता और तब उसे मैं कहता कि हाँ ये चीज सही है, ऐसा ही होना चाहिए, तब मैं इस बात को मान के चलता हूँ। <clears throat> देखिए प्रस्तुत पंक्तियां है ना जो है वह रचित भक्तिमाल से उद्धृत है, उसके माध्यम से Nabhadas ने कबीर बानी की विशेषता पर प्रकाश डाला है। Nabhadas कहते हैं कि कबीर ने कभी भी मुख देखी बात नहीं की, माने मुंह देखली बात नहीं की, अर्थात किसी कभी पक्षपातपूर्ण बात नहीं की, है ना। कबीर ने कभी भी कही सुनाई बातों को महत्व नहीं दिया, उन्होंने हमेशा आंखों देखी बात को ही कहा है। कबीर ने चार वर्ण जैसे आश्रम, छह दर्शन, जैसे कि आ, किसी में से कि आनी कहानी माने कोई क्या अपनाया नहीं है, अर्थात किसी को महत्व उन्होंने नहीं दिया है, सोच लीजिए, है ना। चलिए, तो इस तरह से हम लोग कभी इनका जो कबीर का छप्पय था उन्होंने हम लोगों ने पढ़ लिया। मुख्य रूप से उनका सार इन्होंने Nabhadas ने यह निकाला है, कबीर पक्षपाती इंसान नहीं थे, हिंदू मुस्लिम दोनों के है ना पाखंड पर वो बहुत बोला करते थे, और इसी बात पर जो है आ, मतलब आप लोगों का यह छप्पे लिखा हुआ था। अब हम लोग सूरदास के छप्पे को देखेंगे कि सूरदास जो है वो कैसे चल रहा है, ठीक है। चलिए शेयर कीजिए तेजी से, शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग।
चलिए फटाफट शेयर कर दीजिएगा। चलिए गुड, बहुत बढ़िया, ध्यान देना। सूरदास के पॉइंट पर आ गए। सूरदास हम लोग के बीच क्या कह रहे हैं उसको पहले समझना है। भक्ति चौज अनुप्रास वर्ण अस्थिति अति भारी, वचन प्रीति निर्वही अर्थ अद्भुत तुकधारी। यानी कहते हैं उक्ति, उक्ति माने होता है तरकीब, से सो ट्रिक, कोई कहता है ना उक्ति पता चल गया, तरकीब मालूम चल गया। चौज यानी चमत्कार, अनुप्रास वर्ण, अनुप्रास का मतलब होता है एक ऐसा अलंकार जो चीजों को बड़ा रमणीय बनाता है, लयबद्ध बनाता है। अस्थिति अति भारी, सूरदास के आप जितने भी कविताओं को देख लो, सारी कविताएं जो है चमत्कार से, तरकीब से और काफी लयबद्ध तरीका से रचा हुआ है। पढ़ने के बाद बड़ा मन लगता है उनकी कवि। आप लोग सुने किए होंगे, है ना। जागिए ब्रिज राज कुमर कमल कुसुम फूले, है ना, कुमुद भृंग संकुचित भय, है ना, भृंग लता झूले। कुछ इस प्रकार से आप लोग पढ़े थे, उसका आप लोग मतलब बड़ा संगीतमय तरीके से वो लिखा हुआ था। तो वैसे ही बताते हैं कि उनका जो वचन प्रीति, यानी उनके जो लिखे गए लेख थे वो प्रीति से भरे हुए थे, प्रेम से भरे हुए उनके लेख होते थे। निर्वही अर्थ, उनके अर्थ का जो निर्वहन शुरू से जो अंत तक, जो वचन, जो प्रेम, जो मेल से लिखते थे, अद्भुत तुकधारी, एकदम अंत तक। तुक माने क्या होता है ना, कोई कहता है तोर बात के कोई तुक नहीं है, तुक माने मतलब उनका अजब ही मतलब होता था, बड़ा रमणीय मतलब, यानी उनके द्वारा लिखे गए जितने भी लेख थे वो काफी वचन बहुत अच्छा शुरू से अंत जैसे शुरू किए, शुरू अच्छे बोली से, अच्छे वचन प्रेम भाव से किए, अंत भी वचन प्रेम भाव से ही करते थे। तो इसी तरह से बताया जा रहा है कि बड़ा अद्भुत तुकधारी इंसान थे, वैसे इंसान शायद नहीं होंगे। ये सूरदास की विवेचना कर रहे हैं, सूरदास की पंक्तियां नहीं, वो अपने से सूरदास के लिए ये बात को लिखे हैं, है ना। तो ये आप लोगों को समझना पड़ेगा, है ना। चलिए देखा जाए, प्रस्तुत पंक्तियां Nabhadas द्वारा रचित भक्तिमाल से उद्धृत है, जिससे Nabhadas ने सूरदास की विशेषताओं को बताया है। Nabhadas कहते हैं कि सूरदास की कविताएं युक्ति, चमत्कार, अनुप्रास वर्ण से भरी हुई है। सूरदास की कविताएं लयबद्ध है और संगीतात्मक होती है। सूरदास अपनी कविताओं की शुरुआत जिन प्रेम भरी वचनों से करते हैं, उसका अंत भी उन्हीं वचनों से वह करते हैं। ठीक है, अगला नंबर देखिए।
प्रतिबिंबित दिव्य दृष्टि हृदय हरि लीला भाषी, जन्म कर्म गुण रूप सभी रचना प्रकाशी। यहाँ पर बताते हैं कि सूरदास जो थे प्रतिबिंबित दिव्य दृष्टि, लोग कहते हैं कि अंधे थे, लेकिन वो अंधे नहीं थे, उनके पास दिव्य दृष्टि था, जो कि भगवान कृष्ण का प्रतिबिंब उनके आंखों के अंदर हमेशा चलते रहता था। हरि लीला भाषी, ऐसा लगता था उनको हरि का लीला, जो भी काम करे ऐसा लगता था कि ऐसे वो खड़ा है और भगवान कृष्ण जो है अपनी लीला कर रहे हैं, माँ के साथ लीला कर लिए, गोपियों के साथ लीला कर लिए, बड़ा होने के बाद कृष्ण कंस के साथ लीला कर लिए, फिर कौरवों के साथ लिए, माने ऐसा लग रहा था एक एक दृश्य को उन्होंने इतनी गहराई से और इतने इन डिटेल, यानी हर चरित्रों को, हर सीन को इतना बेहतर ढंग से दिखाए हैं, जैसा लगता है सूरदास स्वयं जो थे वो द्वापर युग में श्री कृष्ण के साथ रहे हो as a photographer, as a videographer, और उनके हर तमाम मूव्स को इतना बढ़िया से दिखाए हैं जितना बढ़िया से आज तक कोई लेखक नहीं दर्शाए हैं, है ना। इसलिए उनको भक्ति, कृष्ण भक्ति का श्रेष्ठ कवि कहा जाता है। जन्म कर्म गुण रूप सभी रचना प्रकाशी, क्या नहीं बताए हैं, जन्म से लेके कर्म से लेके गुण से लेके रूप तक हर एक बारीकी को उन्होंने बताया है, है ना। और सभी को रचना अपने जिह्वा से प्रकाशित किया है। उन्होंने बोलते गए, लिखते गए, बोलते गए, लिखते गए, इस तरह से प्रकाशित पूरे बात को किए हैं। तो यानी कहा जाए तो गोस्वामी यहाँ पर जो सूरदास जो हैं उन्होंने इस बारे में खूब बेहतर ढंग से आपको समझाया है कि देख लो भाई मेरे, कि प्रतिबिंबित दिव्य दृष्टि, ऐसा लगता है उनके आंखें जो है दिव्य दृष्टि है, दिव्य दृष्टि उनके आंखों में, डिवाइन आईज है, डिवाइन व्यू है उनके पास, हृदय हरि लीला भाषी, और ऐसा लगता है उनके दिल में, है ना, हरि बैठे हुए हैं। जन्म कर्म गुण सभी रचना प्रकाशी, कुछ भी रहे कृष्ण संबंधी एक भी बात नहीं छोड़े हैं, चाहे वो जन्म हो, चाहे वो कर्म हो, चाहे गुण हो, चाहे रूप हो, सबको इतना बढ़िया से अपने जीवों से, यानी बोल बोल कर बाचाल रूप से उन्होंने प्रकाशित किया है, जो कि काफी अद्वितीय बात है, जो कोई नहीं कर सकता। चलिए, प्रस्तुत पंक्तियां नाभादास द्वारा रचित भक्तिमाल से उद्धृत है, है ना। ये जो प्रस्तुत पंक्तियां हैं ये नाभादास से, नाभादास से रचित है, ठीक है, गुड, समझिएगा। देखा जाए जिसके माध्यम से नाभादास ने सूरदास की विशेषताओं को बताया। नाभादास कहते हैं सूरदास की दिव्य दृष्टि है। सूरदास ने अपनी कविताओं में श्री कृष्ण लीला का वर्णन किया है। सूरदास ने प्रभु के जन्म, कर्म, गुण, रूप सभी को अपनी दिव्य दृष्टि से देखकर अपने वचनों से प्रकाशित किया है, है ना। तो इस तरह की बातें जो है यहाँ पे बताई गई हैं, है ना। तो ये हम लोग को समझना है। अब हम लोग छप्पे के आखिरी पंक्तियों पर जा रहे हैं, सुनिएगा।
वो बुद्धि नहीं है, बुद्धि है भाई, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया। विमल बुद्धि हो ताशो के, जो यह गुण श्रवणी धरे, शूर कवि तो सुनी कौन कवि, जो नाही सिर चालन करे। वो बोलते हैं विमल बुद्धि हो ताशु की, उसकी बुद्धि निर्मल हो जाएगी। विमल मतलब होता है निर्मल, एकदम मलिन से वह जो है निर्मल हो जाएगा, पूरे कज्जल हो जाएंगे। जो यह गुण श्रवणी धरे, जो यह गुण को सुन लेगा, सूर कवि तो सुनी कौन कवि, सूरदास के कविता को सुनकर कौन ऐसा कवि है, इवन नाभादास भी जो है वो कहते हैं कौन ऐसा कवि है, है ना, जो नहीं सिर चालन करे, जो सिर का चालन गर्दन ना हिलाए, हाँ में हाँ ना भरे। उन्होंने इतना अच्छा विश्लेषण ही किया है कि उनके बातों को सुन के हाँ में हाँ करना लाजमी है, कोई भी रहेंगे हाँ में हाँ होगा ही होगा, ये बात तय है, है ना। चलिए इस बात को हम लोग समझ लें कि भाई विमल बुद्धि हो ताशु की, उसकी बुद्धि निर्मल हो जाएगी, जो यह गुण श्रवणी धरे, जो यह तमाम गुणों को यानी सूरदास द्वारा जो लिखित है, भगवान श्री कृष्ण के जो लिखे गए लेख है, उसको जो भी सुनेगा ना, वो सूर कवि तो सुनी कौन कवि, उनके कविता को सुनकर कौन ऐसा कवि कवि है, है ना, कवि वर जो भी है, वह जो ना ही सिर चालन करे, सिर को नहीं चलाएंगे, ऐसे ऐसे सर नहीं डोलाएंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता, हर कोई डोला सकता है। यानी इसका मतलब क्या है भाई, मतलब कहते हैं प्रस्तुत पंक्तियां नाभादास द्वारा रचित भक्तिमाल से उद्धृत है, है ना, जिसके माध्यम से नाभादास ने सूरदास की विशेषताओं को बताया है। नाभादास कहते हैं कि जो भी व्यक्ति सूरदास द्वारा कही गई भगवान के गुणों को सुनता है, है ना, उसकी बुद्धि निर्मल हो यानी कि विमल हो जाती है। नाभादास कहते हैं कि ऐसा कोई कवि नहीं है जो सूरदास की कविताओं को सुनकर सिर चालन ना करे, अर्थात उसकी बातों को, बातों में हाँ में हाँ न भरे, है ना। चलिए, तो इस तरह से यह नाभादास ने कुछ विश्लेषण किया है, जिसमें कबीर साहब और तुलसी सूरदास की कविताओं को लेकर उन्होंने छह पे छः छः लाइन की कविता आप लोगों के सामने डाला है और आप लोगों ने उसको देखा भी, बहुत बारीकी से देखा, बड़ा अच्छा आप लोगों ने काम किया, है ना, गुड। चलिए ठीक है, till then good bye, have a nice day, thank you. Channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें एक बार, और तेईस इस लिंक को आप लोग फैलाएं और अपने दोस्तों को भी बोलें, और जिन्हें भी कुछ टेक्निकल बातें संबंधित जानकारी लेनी है तो link in the description, description में लिंक डाला हुआ है, उसको देख लीजिएगा, नंबर भी मेरा वहीं पर होगा, कॉल कर लेना, व्हाट्सअप कर लेना। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय Bharat, thank you, good night.